हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करने जा रहे हैं आर्टिकल्स के बारे में। तो दोस्तों, आर्टिकल्स क्या होते हैं? आर्टिकल प्रॉपरली नाउन होते हैं और तीन आर्टिकल होते हैं, एन होता है, ए होता है और द होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं एन की। तो एन का प्रयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर सब यानी वॉवेल से कोई शब्द स्टार्ट होता है, जैसे एप्पल, आइसक्रीम, एलिफेंट और भी होते हैं, यानी जो वॉवेल से स्टार्ट होंगे उन शब्दों के आगे एन का उपयोग किया जाता है। ये तो फर्स्ट हो गया। अब सेकंड दोस्तों, इसमें क्या होता है, जैसे लिखा है F I R, F I R लिखा है, इसके आगे इसके आगे ब्लैंक, इसके आगे दिया है आपको कि ए, एन और द का उपयोग कीजिए। तो इसके लिए हम दोस्तों क्या करेंगे, एफ आई आर को हम हिंदी में लिख लेंगे। एफ आई आर को हमने हिंदी में लिख लिया। तो दोस्तों यहाँ पर जो ए आ रहा है, ए ये हमारा हिंदी का स्वर है, हिंदी का स्वर है, तो हम यहाँ पर आंख बंद करके एन एफ आई आर लिख देंगे। अब दोस्तों इसी प्रकार होता है एम पी, एम पी को हम हिंदी में लिखेंगे तो ये, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर भी ये स्वर आ रहा है, तो यहाँ पर एन लिख देंगे। तो दोस्तों आप किसी भी प्रकार से कोई कंफ्यूजन मत लीजिए, आप जो भी शब्द आ रहा है उसको हिंदी में लिख के देखिए, अगर वह स्वर आ रहा है तो वहां पर आंख बंद करके एन लगा दीजिए। अब तीसरा देखते हैं, तीसरा पॉइंट इसमें हॉनेस्ट लिखा है दोस्तों यहाँ पर। तो हॉनेस्ट जो है ये कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है, फिर भी इसके आगे एन का उपयोग किया जाता है। क्यों? तो दोस्तों जो हॉनेस्ट है इसमें ये एच जबरदस्ती का लगा है, इसका कोई मतलब नहीं है एच का। जो पूरा शब्द है वो ओ से स्टार्ट हो रहा है, ऑनेस्ट बोलते हैं, ऑनेस्ट। तो इसमें जो आ से शुरू हो रहा है ये भी स्वर है, तो इसलिए हम एन ऑनेस्ट बोलते हैं। एक उदाहरण और देखते हैं, अवर्स लिखा है। अब अवर्स में भी ये एच जबरदस्ती का लगा दिए इन्होंने, जबकि अवर्स होता है।
आवर्स होता है, तो यहाँ पर भी एन आवर्स होगा। आई होप दोस्तों आपको एन समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं ए की। तो दोस्तों ए का उपयोग कहाँ पर किया जाता है? जहाँ पर कोई जनरल बात हो रही होती है, कॉन्सोनेंट साउंड होता है या कोई भी शब्द जो कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होता है उसके साथ होता है, और फर्स्ट टाइम जिसके बारे में बात की जाती है वहाँ पर ए का प्रयोग प्रयोग होता है। तो दोस्तों यहाँ पर दिया है हॉर्स, तो हॉर्स को हम हिंदी में लिख के देखते हैं। हॉर्स लिखा, यहाँ पर जो हा है ये व्यंजन है, तो यहाँ पर ए हॉर्स आ जाएगा। यूरोपियन लिखा है तो यूरोपियन को हम हिंदी में लिखते हैं। ये यूरोपियन में जो या है ये क्या है, एक व्यंजन है, तो यहाँ पर ए लगा देंगे। अब दोस्तों अब यहाँ पर पहली बात देखते हैं। पहला मैंने बताया जैसा आपको ए जनरल, जनरल के बारे में बात होती है, सामान्य बात की जाती है। तो जैसे ए बुक, ए शिप, यानी कोई भी उसमें कोई भी प्रकार की विशेषता नहीं है, सामान्य बात की जा रही है, तो वहां पर ए का प्रयोग किया जाता है। अब दूसरा पॉइंट है, तीसरा पॉइंट इसमें दिया है कि फर्स्ट टाइम जिसका, जिसके बारे में बात की जाती है। तो एक उदाहरण ले, ले लेते हैं। आई सा ए गर्ल, यानी यहाँ पर आई सा ए गर्ल यानी कोई विशेष गर्ल, कोई विशेष लड़की के बारे में बात नहीं हो रही। मैंने एक लड़की देखी, केवल एक लड़की के बारे में बात की जा रही है। इसी प्रकार से दोस्तों आप ए का प्रयोग कर सकते हैं। और आखिरी में आता है द, जो सबसे कठिन माना जाता है मेरे हिसाब से तो। अब दोस्तों द का प्रयोग कहाँ किया जाता है? जो स्पेसिफिक यानी जो कुछ पर्टिकुलर या विशिष्ट चीज के बारे में द का प्रयोग किया जाता है। और दूसरा दिया है सेकंड टाइम, यानी जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं फिर से उसी के बारे में बात की कर रहे हैं, तो वहां पर भी द का प्रयोग किया जाता है। ऐसे उदाहरण ले, देख लेते हैं। The boy who come yesterday, यानी जहां पर ये द बॉय लिखा है, ये द का प्रयोग किया जा रहा है, तो ये द वह विशिष्ट, विशिष्ट लड़का है जिसके बारे में बात की जा रही है, जो कल आया था। यहाँ पर द है जो विशिष्ट लड़का है, मैं बार बार दोहरा रहा हूँ, विशिष्ट या कुछ भी स्पेशल चीज के सामने द का प्रयोग किया जाता है। अब आगे, आगे और देखते हैं। द पुअर, यानी कोई भी समुदाय के आगे द का प्रयोग किया जाता है। The poor, the cow, the animals, यानी कोई भी समुदाय के आगे द का प्रयोग किया जाता है। अगला देखते हैं द यूएस, यानी किसी भी विशिष्ट स्थान के सामने द का प्रयोग किया जाता है। द मून, द सन, नक्षत्रों के आगे भी द का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद अगला देखते हैं नदियों, सागरों, पहाड़ों, मैदानों, प्रसिद्ध इमारतों, समाचार पत्रों, ग्रंथों और मौसम के आगे द का प्रयोग किया जाता है। देखते हैं the Ganga, The Yamuna, the Taj Mahal, the Hindustan Times, the Ramayana, the winter. I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे। यहाँ पर मैं एक बात और आपको समझाना चाहता हूँ। सेकंड टाइम जो मैंने आपको बताया, तो सेकंड टाइम यानी जिसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं उसके बारे में दोबारा बात कर रहे हैं, तो वहां पर द का प्रयोग होता है। और ए, ए का प्रयोग जब फर्स्ट बार किसी के बारे में बात की जाती है तो वहां पर ए का प्रयोग होता है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। धन्यवाद।